Hello everyone, welcome again in our YouTube channel Cardium Nursing Academy. आज हम लो, लौटे हैं क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट टू लेकर, जिसके अंदर हम प्रीवियस ईयर के ESIC/CRPF के जो क्वेश्चंस हैं, जो अभी करंट में आने वाले कंपटीशन के हमारे एग्ज़ाम्स हैं, उसकी प्रिपरेशन के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का पार्ट टू लेकर आए। तो देखिए, पहले जो पंद्रह क्वेश्चन थे, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा आप लोगों का। आज हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे। ये सारे ही क्वेश्चन जो होंगे वो मिक्स रहेंगे, क्योंकि ESIC के सिलेबस के अकॉर्डिंग और CRPF के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो ये आपका पूरा का पूरा जो क्वेश्चन पेपर है वो प्रीवियस ईयर से लिया गया है। तो बने रहिए वीडियो के साथ कंटिन्यू, और वीडियो के साथ साथ में आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। जब भी आप वीडियो देखते हैं, जैसे ही फर्स्ट क्वेश्चन आता है आपके सामने, तो आप वहाँ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी अपने आंसर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट फरवरी दो हज़ार इक्कीस मीन्स आने वाली फर्स्ट फैब से न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है हमारा Cardium Nursing Academy का ESIC, नॉरसेट एंड CHO। अभी आपको पता है कि Punjab CHO के जो वैकेंसीज़ हैं वो निकलने वाली हैं और Haryana CHO की वैकेंसीज़ के फॉर्म अभी फिल हो रहे हैं। तो देखिए, अगर आप भी चाहते हैं एक कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर बनना या फिर एक nursing Officer बनना, तो जुड़िए हमारे साथ Cardium Nursing Academy, Punjab की पहली एकेडमी जो नर्सिंग की कोचिंग आपको प्रोवाइड करवा रही है आपके ही पंजाब में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जो भी स्टूडेंट्स रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं वो ये जो नंबर दिया गया है नीचे, जो तीन नंबर हैं, कॉन्टैक्ट नंबर हैं, हमारे हेल्पलाइन नंबर हैं, आप उन पे कॉन्टैक्ट करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन आपको लेनी है वो आप यहाँ से ले सकते हैं। और अगर वेबसाइट पे आप विजिट करना चाहते हैं तो नीचे वेबसाइट दी गई है W W dot Cardium nursing dot com, यहाँ भी आप विजिट कर सकते हैं। Facebook, Instagram, YouTube and WhatsApp. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको डेली नर्सिंग की वैकेंसीज से लेकर जितना भी इम्पोर्टेंट मटेरियल है नर्सिंग का वो आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। चलिए, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्लार्क का नियम डैश के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो क्लार्क फॉर्मूला है वो किसके लिए यूज़ किया जाता है वो पूछा गया है। बच्चे के शारीरिक विकास के मूल्यांकन के लिए, बच्चों की दवाओं की खुराक के लिए, बच्चे की आईक्यू का मूल्यांकन करने के लिए या बच्चे के मानसिक विकास का मूल्यांकन करने के लिए। ये डिट्टो ESIC का जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वहाँ से उठाए गए क्वेश्चन हैं। तो देखिए, आप प्रीवियस क्वेश्चन रिवाइज कर रहे हैं क्योंकि इन्हीं में से क्वेश्चन जो हैं वो रिपीट होते हैं। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन के अंदर अपना आंसर बताएं, किसके लिए यूज़ करते हैं हम क्लार्क फॉर्मूला या फिर क्लार्क रूल बोल सकते हैं। वो हम यूज़ करते हैं बच्चों की दवाओं की खुराक मीन्स ड्रग की डोज को कैलकुलेट करने के लिए। और वो फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, weight of the child in pound by 150 into adult dose, जो भी अडल्ट डोज है वो, ठीक है। मैं यहाँ लिख देती हूँ कि क्या फॉर्मूला होता है उसका, weight of the child by 150 into adult dose. ये होता है आपका फॉर्मूला कलेक्ट, जो आप बच्चे की डोज क्या करते हैं, मेज़र करते हैं, तो उसके लिए क्लार्क फॉर्मूला का यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। इनमें से कौन सा ऑब्स्टेट्रिक फोर्सेप नहीं है? कौन सा ऑब्स्टेट्रिक फोर्सेप नहीं है? Briggs forceps, Kielland's forceps, Wrigley forceps या फिर हैग फोर्सेप। कौन सा ऑब्स्टेट्रिक फोर्सेप नहीं है? So option A is right, Briggs forceps एक ऑब्स्टेट्रिक फोर्सेप नहीं है। ब्रिग्स फोर्सेप जो है वो ऑब्स्टेट्रिक फोर्सेप नहीं है, ये एक मेडिकल सर्जिकल फोर्सेप है। ये क्या है? मेडिकल सर्जिकल फोर्सेप है, जो किस लिए यूज़ किया जाता है? ऑलमोस्ट अगर हम देखें ये होम यूज़ के लिए भी किया जाता है, ठीक है, होम यूज़ में भी लिया जाता है ये, art and craft and repairing के लिए, स्मॉल स्मॉल आइटम्स को ग्रैब करने के लिए, ठीक है। तो ब्रिग्स फोर्सेप क्या है? एक ऑब्स्टेट्रिक फोर्सेप नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। टेपिड स्पंजिंग के लिए सही तापमान है, टेम्परेचर पूछा गया है टेपिड स्पंजिंग का, तो क्या है? 18 से 25, 15 से 18 या 40 से 45 या 27 से 37। कितने डिग्री सेल्सियस होता है टेपिड स्पंजिंग के लिए टेम्परेचर? तो अगर हम बात करें, देखिए सबसे पहले कि टेपिड स्पंजिंग किन को प्रोवाइड करवाई जाती है, उनको प्रोवाइड करवाते हैं ऑलमोस्ट जो चिल्ड्रंस होते हैं जिनके अंदर क्या होता है, फेब्राइल फीवर वाली कंडीशन होती है। किसके अंदर? फेब्राइल फीवर के अंदर। फेब्राइल फीवर वाली जो कंडीशन होती है उसके अंदर हम टेपिड स्पंजिंग प्रोवाइड करवाते हैं। इसके अंदर क्या होता है, हम ल्यूक वार्म वाटर लेते हैं, ना ही ज़्यादा गर्म होता है पानी और ना ही ज़्यादा ठंडा, बिल्कुल भी कोल्ड वाटर का तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते। किसका यूज़ करते हैं? ल्यूक वार्म वाटर का यूज़ करते हैं, ठीक है, ल्यूक वार्म वाटर का यूज़ करते हैं। So option D is right, 27 to 37 degree Celsius. ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत बार। उसके बाद बात करते हैं मानसिक संतु असंतुलन स्किजोफ्रेनिया प्रकार के मनोवैज्ञानिक विकारों के तहत आता है। मीन्स टाइप पूछा गया है स्किजोफ्रेनिया क्या है, कौन सा डिसऑर्डर है, डिस्थेमिक, डिप्रेसिव या फिर साइक्लोथिमिक या फिर साइकोटिक।
कौन सा डिसऑर्डर है? So option D is right, psychotic disorder है। आप ऑप्शन के आंसर पे मत जाएं क्योंकि वहाँ पे भी कई बार जो आंसर हैं वो गलत दिए होते हैं। जो मैं वर्बली बोल रही हूँ आप उस पर ध्यान दें। जैसे इसका जो आंसर है वो ए बोला गया है, बट आंसर ए नहीं है, इसका राइट आंसर साइकोटिक है। ठीक है, तो देखिए हमारे पहले पाँच चार क्वेश्चन हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, वैगोटोमी। वैगोटोमी क्या होता है? एक surgic is a surgical treatment for. Vagotomy हम किस लिए यूज़ करते हैं? रीगर्जिटेशन का सर्जिकल ट्रीटमेंट है, नर्व डिसऑर्डर का, पेप्टिक अल्सर का या फिर हेपेटाइटिस का। तो मैं आपको बता दूं जो वैगोटोमी है उसके अंदर हम क्या करते हैं, हम डिस्कस करते हैं इसको अच्छे से। ये क्या होता है? एक सर्जिकल ट्रीटमेंट है। ये सर्जिकल ट्रीटमेंट के अंदर हम क्या करते हैं, जो हमारी वेगस नर्व है, जो हमारी वेगस नर्व है उसको क्या कर देते हैं, कट करते हैं। ठीक है, उसको क्या करते हैं, कट करते हैं, जिसके ये क्या करती है, कंट्रोल करवाती है किसको, प्रोडक्शन ऑफ स्टप, जो प्रोडक्शन जो होता है हमारी बॉडी के अंदर, हमारे स्टमक के अंदर production of H C L, H C L का जो प्रोडक्शन होता है उसको कंट्रोल करने में हेल्प करेगी। और ये किसके ट्रीटमेंट के लिए यूज़ करेंगे हम, हमें पता है स्टमक से रिलेटेड है, तो स्टमक के अंदर क्या देखने को मिलता है हमें, ऑलमोस्ट पेप्टिक अल्सर। जिनके अंदर ज़्यादा एच सी एल सिक्रेशन होने लग जाता है उनके अंदर क्या हो जाता है, पेप्टिक अल्सर वाली प्रॉब्लम आती है, और उसके अंदर क्या कर देते हैं हम, वेगस नर्व को कट कर देते हैं। उसके लिए एक ट्रीटमेंट होता है, वो होता है वैगोटोमी सर्जिकल ट्रीटमेंट। ठीक है, तो चलिए option C is right. Next question discuss करते हैं। भारत में यह हाल ही में पाया गया है कि डैश के कारण मलेरिया के मामले बढ़ रहे हैं। किस लिए बढ़ रहे हैं? जनसंख्या में वृद्धि के कारण, अस्वच्छता की परिस्थितियों के कारण, मच्छरों के डीडीटी प्रतिरोधक बनने के कारण, या फिर गांव में होने वाली गरीबी। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इजी। देखिए आजकल भारत में क्यों बढ़ रहे हैं मलेरिया के मामले, क्योंकि जो मच्छर हैं वो डीडीटी रेजिस्टेंस हो गए हैं। तो option C is right, option C क्या रहेगा, राइट रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Due to the lack और low level of dash enzyme does a young child suffer from criticism cretinism. ठीक है, किसके लो लेवल की वजह से या लैक की वजह से जो of dash enzyme does a young child suffer from, किस मतलब जो यंग चाइल्ड होता है उसके अंदर जो क्रिटिनिज्म की कंडीशन आती है वो किसकी डेफिशिएंसी या लैक की वजह से आती है? तो वो हाइड्रोकोर्टिसोन, टेट्राआइडोथायरोनिन या फिर एल्डोस्टेरोन या फिर कैल्सिटोनिन, किसकी वजह से आती है? तो देखिए वो आपका जो ऑप्शन बी है वो राइट रहेगा, टी फोर की डेफिशिएंसी की वजह से। ठीक है, टेट्राआइडोथायरोनिन की थायरोनिन की वजह से आती है। एल्डोस्टेरोन क्या है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन है। उसके बाद में कोर्टिसोन क्या है? ये एंटी हाइड्रोकोर्टिसोन एंटी इंफ्लामेटरी है। कैल्सिटोनिन यूज नहीं होता ग्रोथ के अंदर। ठीक है, ये कैल्शियम के लेवल को मेंटेन करने के लिए यूज़ करते हैं। और जो टेट्राआइडोथायरोनिन है वो क्या करता है, क्रिटिनिज्म कोज करता है कि इनके अंदर, यंग चाइल्ड के अंदर, जिसके अंदर टी फोर की डेफिशिएंसी होती है। चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। सामान्यतः कैविटी में होने वाली किसी अंग, उत्तक मीन्स टिश्यू या संरचना के फैलाव होता है उसको क्या बोलते हैं? ठीक है, सामान्यतः कैविटी में होने वाले किसी अंग उत्तक मतलब किसी टिश्यू का, किसी ऑर्गन का या फिर पूरे किसी एक ऑर्गन का फैलाव होना मीन्स प्रोट्रूजन होना क्या कहलाता है? लंप कहलाता है मीन्स गांठ, फिस्टुला कहलाता है या फिर हर्निया या फिर सिस्ट। तो देखिए हर्निया के अंदर क्या हो जाता है, प्रोट्रूजन हो जाता है एक ऑर्गन का दूसरे ऑर्गन से ड्यू टू मस्कुलर वीकनेस या फिर और भी रीजंस होते हैं जिसके कारण हर्निया कोज होता है। तो जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हर्निया। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। मनुष्य की सामान्य गर्भावधि कितनी होती है? कितनी होती है गर्भावस्था? अगर हम देखें तो टेन ल्यूनर मंथ भी बोल सकते हैं हम लोग, जो हमारे जैसे आषाढ़ ये जो मंथ्स होते हैं, ठीक है, इनको ल्यूनर मंथ्स बोलते हैं, ये होते हैं टेन ल्यूनर मंथ्स, ठीक है, टेन ल्यूनर मंथ्स। उसके बाद बात करते हैं तो nine month plus seven days, कितने दिन? नौ महीने और सात दिन। और अगर यहाँ पे अब दिन में दिया गया है तो कितने आएंगे? टू एट्टी डेज, ठीक है, मैंने आपको तीनों बता दिए, या फिर बोल सकते हैं फोर्टी वीक्स, चारों बता दिए मैंने आपको। टेन ल्यूनर मंथ होते हैं गर्भावस्था, जो पूरा हमारा गेस्टेशनल पीरियड होता है, नाइन मंथ सेवन डेज होते हैं, या फिर टू एटी डेज बोल सकते हैं, या फिर फोर्टी वीक्स बोल सकते हैं। तो ऑप्शन कौन सा सही रहेगा यहाँ पे? Option one is right. Next question is coeliac disease, जिसे ग्लूटेन सेंसिटिविटी एट्रोपी भी कहा जाता है, जठरा प्रणाली के किस हिस्से को प्रभावित करता है? ठीक है, कि कौन सा हमारे एब्डोमेन का कौन सा पार्ट है जिसको क्या करता है सीलियक डिजीज, जिसको क्या करती है, अफेक्ट करती है, या सीलियक डिजीज में जो अफेक्टेड होता है। तो उधर पाचन, पाचनांतर, छोटी आंत या बड़ी आंत। बहुत बेसिक क्वेश्चन है और ऑलमोस्ट पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। जो अभी Cardium की क्लासेस लगा रहे हैं उन स्टूडेंट्स को तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आते ही होंगे, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चन अब तक के जितने टॉपिक हुए हैं उनके अंदर डिस्कस हो चुके हैं। तो वो किसके अंदर होता है? छोटी आंत, ठीक है, कहाँ पे होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, the audible range of human ear is between. Audible range कितनी होती है ह्यूमन ईयर की? Twenty to twenty thousand hertz, twenty to two thousand Two hundred to twenty thousand और five fifty to five hundred, sorry five thousand कितना होता है? तो जो ऑडिबल रेंज होती है वो कितनी होती है? Option A is right, option A is right, twenty to twenty thousand hertz. Next question discuss करते हैं, पानी के खारेपन को मिलाकर दूर किया जा सकता है। कौन सा ऐसा जो नीचे दिए गए चार ऑप्शन में से कौन सा कंपोनेंट है जो हम मिला के क्या कर सकते हैं, खारेपन को दूर कर सकते हैं? Washing soda, chlorine, bleaching powder या फिर पोटाशियम परमैंगनेट। तो वॉशिंग सोडा रहेगा हमारा राइट आंसर। वॉशिंग सोडा से हम क्या कर सकते हैं, उस जो पानी की खारेपन की प्रॉब्लम है उसको दूर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जन्म के एक मिनट बाद, एक मिनट बाद में और अगर आवश्यक है तो पाँच मिनट के बाद बच्चे के स्वास्थ्य का संख्यात्मक दृष्टि से मूल्यांकन और रिकॉर्डिंग करने की पद्धति का मन की मानकीकरण करने का एक साधन है। कौन सा स्कोर? अपगार स्कोर, ब्रूस्टिन या फिर सिल्वरमैन स्कोर या फिर Aldrich store score, sorry Aldrich score. Apgar, Brustein, Silverman, Aldrich. तो कौन सा जो स्कोरिंग है हम यूज़ करते हैं एक और पाँच मिनट बाद में? तो देखिए अपगार स्कोरिंग करते हैं हम, और जिसके अंदर फाइव कंपोनेंट होते हैं हमारे, जिसके अंदर हम इसको चेक करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Immediate and spontaneous care is needed by a community health nurse in. Immediate और स्पॉन्टेनियस केयर की ज़रूरत होती है कम्युनिटी हेल्थ नर्स को किसके अंदर? एक्सीडेंट्स के अंदर, कम्युनल रिवाइलरी के अंदर या फिर एपिडेमिक डिजीज़ के अंदर या इन्वायरमेंटल डिजास्टर के अंदर। तो option D is right, environmental disasters के अंदर। ठीक है, next question is normal fetal heart. Normal fetal heart कितना होता है? फीटल हार्ट साउंड कितना होता है? Hundred to one twenty, one twenty to one forty and one ten to one thirty and ninety to hundred. तो कितना होता है? One twenty to one forty. ठीक है, वन ट्वेंटी टू वन फोर्टी इतना होता है हमारा जो नॉर्मल फीटल हार्ट साउंड है वो। तो देखिए आज के जो हमारे फिफ्टीन क्वेश्चन हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। अगर आपको ये पीडीएफ भी चाहिए तो आप हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आपको ये पीडीएफ मिल जाए और आप बाद में भी ये जो क्वेश्चंस हैं वो रिवाइज़ कर पाओ। तो बने रहिए Cardium Nursing के साथ एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.